कहानी beauty parlour सुनिए Vaidehi के स्वर में। सिडनी की ये सुबह कितनी सुहानी थी, न जलाने वाली गर्मी थी, न ठिठुराने वाली सर्दी और न ही तेज हवा थी। मौसम बस परफेक्ट था। ट्रैक पैंट्स और स्नीकर पहनकर सुबह की सैर के लिए निकल पड़ी। घर में कोई था ही नहीं। आज का दिन मेरा पूरा अपना था। कभी कभी प्रोजेक्ट के सिलसिले में अजय को न्यू कासल जाना होता था और उस दिन अक्सर मैं अपने बच्चे खुचे काम निपटाने की कोशिश करती थी, खासकर मेरे अपने पर्सनल काम जैसे दोस्तों से कॉफ़ी पर मिलना और गपियाना या झाड़ की तरह बढ़ती हुई आईब्रोज की थ्रेडिंग, वैक्सिंग या फिर दो घंटे का रिलैक्सिंग फेशियल करवाना। और जब से कुलजीत का मोबाइल beauty parlour खुला है तब से जब खाली समय मिलता है तो मैं उसे बुला लेती हूँ। मैंने कुछ सोचकर कुलजीत को फ़ोन मिलाया। उधर से कुलजीत की चहकती हुई आवाज़ आई, दीदी मैं आपको ही याद कर रही थी। मैंने हंसते हुए पूछा, आखिर क्यों हो? कुलजीत बोली, दीदी याद कीजिए, आज से एक महीने पहले आपने थ्रेडिंग करवाई थी तो सोच ही रही थी कि आप बुलाने वाली होंगी, है ना? बिना बात बढ़ाए मैंने कहा, ग्यारह बजे आ सकती हो? क्यों नहीं दीदी, आप कहें और मैं ना आऊँ, मिलती हूँ आपसे ग्यारह बजे, कहकर उसने फ़ोन रख दिया। गोरी चिट्टी पतली सी कुलजीत कैसे अपने beauty parlour का सामान लिए आती है और कैसे चटर पटर बातें करते करते जाने कैसे सबका मन मोह लेती है। उम्र शायद तीस साल के आसपास हो। मेरे घर तक वो बस से आती है। एक बार उसने बताया कि उसे australia आए नौ महीने हुए हैं। उसकी डेढ़ साल की छोटी सी गोल मटोल बेटी है जिसका नाम है करिश्मा। अभी शादी के तीन साल ही हुए हैं। उसका पति सतिंदर सात साल पहले australia पढ़ने आया था। रेस्टोरेंट की नौकरी अच्छी नहीं लगी तो अब रात को टैक्सी चलाने लगा। छः सात सौ डॉलर हर हफ्ते कमाने भी लगा। वीज़ा की औपचारिकता पूरी होते ही अपनी पत्नी कुलजीत को यहाँ बुला लिया। कुलजीत के आने से पहले तक अजय हैरिस पार्क की एक यूनिट में शेयरिंग में रह रहा था, परंतु अब एक बेडरूम की पुरानी सी यूनिट पैरामैटा में किराए पर ले ली थी। कुछ अधिक नहीं पर गुजारा हो ही जाता था। दिन में कुलजीत भी बच्ची को उसके पास छोड़कर एक दो क्लाइंट्स ढूंढ ही लेती है। कुछ नहीं तो उसका कुछ जेब खर्ची निकल आता है। मैं सैर पूरी करके घर पहुंची। घर में बिखरी चीज़ों को समेटा, एक कप ब्लैक टी के साथ टोस्ट बनाया। कंप्यूटर पर रिलैक्सिंग मेडिटेशन म्यूज़िक लगा मैं बाहर पड़ी कुर्सी पर आ बैठी।
बालकनी के नीचे गार्डन में लगे बड़े बड़े लाल गुलाब कितने खूबसूरत थे। ये बात अलग कि इनकी खुशबू भारत के गुलाबों के सामने फीकी थी। पापा के बंगले में लगे बेले और हरसिंगार याद आ गए। कितना अच्छा लगता था नारंगी डंडी वाले सफ़ेद हरसिंगार चुनना। बेले के फूल तोड़कर माँ के लिए गजरा बना देना। यहाँ हरसिंगार तो कहीं नहीं दिखता, पर बहुत से अलग अलग तरह के देशी फूल ज़रूर दिखाई देते हैं। कई बार बहुत इंटरेस्टिंग होता है कि उनकी पंखुड़ियों और बनावट को देखना। मुझे सड़क के किनारे लगे बॉटल ब्रश या गोल्डन बॉटल क्यारियों में खिले बड़े बड़े लाल गुलाबी वाराटाह, लिली या कंगारू पौ बहुत लुभाते। सबसे अच्छा लगता झाड़ियों में खिला चिड़ियों की तरह दिखने वाला फूल, जिसे लोग बर्ड ऑफ पैराडाइज कहते हैं। कुछ देर में बाहर से उठकर अंदर आ गई और टीवी चला दिया। चैनल सेवन पर मॉर्निंग शो चल रहा था। थोड़ी सी पॉलिटिक्स, थोड़ा सा मौसम का हाल और बहुत सारी बेकार की छोटी मोटी बातें। लगा ऑस्ट्रेलियंस का सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत अच्छा है। वे अपने मंत्रियों का मजाक बनाने से भी नहीं चूकते। देख ही रही थी कि दरवाजे की घंटी बजी। ओ ग्यारह बज गए। दौड़ कर दरवाजे तक पहुंची। हेलो दीदी, चहकती कुलजीत की आवाज़ सुनाई दी। कैसी हो? मैंने फेशियल करवाते करवाते पूछा। मुझे और क्लाइंट्स मिल गए हैं, जल्दी ही हम टू बेडरूम यूनिट में मूव हो जाएंगे और मैं अपने घर में पार्लर खोल लूँगी। उसकी आवाज़ में खुशी थी। मुझे अच्छा लगा। कोई भी जब australia आता है उसे स्ट्रगल तो करना ही पड़ता है। माइग्रेशन की भी प्रक्रिया होती है। रेंटल यूनिट, ड्राइविंग लाइसेंस से लेकर नौकरी तक सब धीरे धीरे ही संभव हो पाता है। कुलजीत हर महीने मेरे पास आती और मुझे उसकी प्रोग्रेस रिपोर्ट मिलती रहती। मेरी ज़िंदगी, नौकरी, घर, अजय और मित्रों के साथ काफ़ी बिजी थी। तीन महीने बाद ही उसका फ़ोन आया कि अब उसने दो बेडरूम यूनिट किराए पर ले ली है और एक कमरा उसने पार्लर बना लिया है। प्लीज़ दीदी आप यहाँ आइए और अपने फ्रेंड्स को भी बता दीजिए। बधाई ज़रूर बताऊंगी, मैंने उसे आश्वस्त किया। अगले महीने जब उसका फ़ोन आया तो मैं अपॉइंटमेंट बुक करके उसके घर गई। पैरामेटा के इस सबर्ब में सड़क के किनारे अनेक बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स थीं। देखते देखते पुराने घर यूनिटों में बदल गए थे। लोग बढ़ गए थे। बहुत से विद्यार्थी थे जो दो या तीन कमरे की यूनिट में एक साथ रह रहे थे। किसी किसी अपार्टमेंट में तो दस बारह विद्यार्थी एक साथ रहते थे। लड़कियां भारतीय रेस्टोरेंट में काम कर रही थीं। तीसरे फ्लोर पर कुलजीत के घर पहुंचकर घंटी बजाई तो चहकती हुई कुलजीत ने दरवाज़ा खोला। उसके पार्लर वाले कमरे की तरफ बढ़ी तो उसकी अभिरुचि से प्रभावित हुई। घर बहुत अच्छा डेकोरेट किया है कुलजीत, मैंने कहा। सब कुछ आप जैसे लोगों से ही सीखा है, वो बोली। अच्छा लगा कि एक युवा परिवार सेटल हो रहा है। ठीक ही है, यहाँ सब एक बराबर हैं। भारतीय वैसे भी मेहनती होते हैं, जल्दी ही घर भी खरीद लेते हैं। साल दो साल में सब कुछ अच्छा हो जाएगा, सोचकर तसल्ली हुई। सब कुछ वैसा ही चल रहा था कि एक दिन टीवी न्यूज़ ने मुझे चौंका दिया। एक इंडियन ड्राइवर को कल रात सिटी में कुछ लड़कों ने छुरा मार दिया और वो क्रिटिकल हालत में अस्पताल में भर्ती है। उसके परिवार में दो साल की बच्ची और पत्नी है। अचानक मुझे कुलजीत का ध्यान आ गया। ओ, ये क्या हुआ? मेरा दिमाग भन्ना गया। दौड़कर गई और कुलजीत को फ़ोन किया। कुलजीत, आर you okay? मैंने टीवी में अभी देखा। दीदी, ये क्या हो गया? रोते हुए उसने कहा। उसके स्वर में घबराहट और असहायता थी। घबराओ मत, मैं अभी आती हूँ, मुझे हॉस्पिटल के डिटेल्स बताओ। कहते कहते ही मैंने जूते पहने, पर्स उठाया और गाड़ी की चाबी ली। वेस्टमीड हॉस्पिटल मेरे घर से बीस मिनट दूर था। कैसे हो गया ये सब सोचते सोचते मैं हॉस्पिटल पहुंची। बच्ची को गोद में लिए कुलजीत आईसीयू के बाहर बैठी रो रही थी। उसके पास उसकी सहेली और सतिंदर के कुछ मित्र थे जो बराबर उसे सांत्वना दे रहे थे। सतिंदर की हालत क्रिटिकल थी। डॉक्टर उसे बचाने की कोशिश कर रहे थे। सीने पर चाकू से वार किए गए थे। पता चला जब सतिंदर नशे में धुत चार लड़कों को अपनी टैक्सी में लेकर चला तो वे रेसिस्ट कमेंट्स करने लगे। सतिंदर ने थोड़ी देर तक सहन किया। उसने बस एक बार कहा, please please mind your language, तो लड़के गालियां देने लगे और बोले, you bloody Indian, go back to your country, you beggar. सामने की सीट पर बैठे लड़के ने उसे धक्का दे दिया। सतिंदर ने टैक्सी किनारे रोक दी और लड़कों से उतर जाने की रिक्वेस्ट की। बस इतनी सी बात थी कि उन्होंने उसे धकेल कर नीचे गिरा दिया। जाने कैसे एक लड़के ने छुरा निकाल लिया और उसके सीने पेट पर अनगिनत वार कर दिए और भाग निकले। किसी अन्य ड्राइवर ने पुलिस को फ़ोन किया और उसे हॉस्पिटल की इमरजेंसी में लाया गया।
अब वह जिंदगी और मौत के बीच झूल रहा था। कुलजीत और उसकी दो साल की बच्ची का भविष्य सोचकर मैं पूरी तरह हिल गई। समझ नहीं आया कि कैसे एक रात में सारी चीज़ें बदल गईं। उसे गले से लगाया, तसल्ली दी और घर चली आई। घर पहुंचकर भी मन अनमना रहा, दिमाग वहीं अटका रहा। हालांकि australia मल्टीकल्चरल देश है और यहाँ साठ से भी ऊपर देशों के लोग रहते हैं, पर यदा कदा ऐसी घटनाएं हो जाती हैं। बड़े पदों पर प्रमोशन की बात हो तो काम क्वालिफिकेशन वाले ऑस्ट्रेलियन को ही नौकरी मिलती है, परंतु सामान्यतः ऑस्ट्रेलियन शांतिप्रिय हैं। मैं कुलजीत की मित्र का नंबर ले आई थी, बराबर टच में थी। शाम होते न होते पूरे भारतीय समुदाय में खबर के साथ रोष भी फैल गया था। उसके मित्रों ने फेसबुक पेज बनाया था, सेव सतिंदर, और लोग बाग प्रार्थना कर रहे थे कि सतिंदर ठीक हो जाए। उसकी यंग फैमिली से सबको सहानुभूति थी। रात में मैं अजय के साथ कुलजीत से मिलने गई तो काफ़ी लोग अस्पताल के बाहर थे। सतिंदर के मित्रों के अलावा कुलजीत के पार्लर की क्लाइंट्स भी उसे तसल्ली दे रही थी। पता चला कि कुलजीत और सतिंदर के परिवार के सदस्य शीघ्र ही पहुंचने वाले हैं। मैंने कुलजीत को गले लगाया, तसल्ली दी और चली आई। बड़ी मुश्किल से नींद आई थी। करीब तीन बजे फोन की घंटी बजी। कुलजीत की दोस्त का फोन था। दीदी, Satinder is no more, doctors उसे बचा नहीं पाए। इतना बताकर उसने फ़ोन बंद कर दिया। उसने एक लिंक फॉरवर्ड किया जिसमें सतिंदर की बॉडी को इंडिया और कुलजीत को इंडिया भेजने के लिए एक लाख डॉलर इकट्ठे करने थे। ऐसे समय में कौन साथ नहीं देता। हमने भी जितना संभव था डोनेट किया और जल्द ही पैसा इकट्ठा हो गया। मैं समझ नहीं पा रही थी कि इतनी जल्दी क्या से क्या हो गया। छः बजे कुलजीत के पास जा पहुंची। रोती सिसकती कुलजीत को गले लगाया। उसकी सूजी लाल आंखें देख मन व्यथित हो उठा। उसे तो अपना होश ही नहीं था। उसने सारे सपने जैसे काल की भेंट चढ़ गए थे। बच्ची को कुलजीत की माँ संभाल रही थी। ऐसे में माँ से बड़ा सहारा और कौन हो सकता था। इंडिया में अंतिम संस्कार हुआ। पुलिस ने चारों लड़कों को अरेस्ट किया और सजा सुनाई। जिस लड़के ने छुरा मारा था उसे बीस साल की जेल हुई। अन्य लड़कों को भी कुछ साल और महीने की पेनल्टी दी गई।
बाद में पता चला कि कुलजीत तीन महीने बाद अपने भाई के साथ सिडनी आई और दो हफ्तों में अपना सब सामान समेटकर पंजाब वापस चली गई। किसी को फ़ोन नहीं किया, ना ही किसी से मिली। कभी नहीं देखा था कि सपने ऐसे मर जाते हैं। आज भी जब उसकी यूनिट के पास से गुजरती हूँ तो उसकी चहकती हुई आवाज़ को याद करती हूँ, दीदी, कभी आओ ना मेरे पार्लर पर। आप सभी श्रोताओं का कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।